Hello guys, welcome back to another game play series. और आज मैं इस टॉप टेन गेम्स के बारे में आप लोगों को बताऊंगा। तो उन गेम्स में से एक गेम है off road construction simulator 2020। Game का नाम मुझे अच्छी तरह से याद नहीं, लेकिन मैं डाल दूंगा नीचे स्क्रीन पे, आप लोग देख सकते हो। तो भाई इस गेम का ग्राफिक्स बहुत अच्छा है दूसरे गेम्स के मुकाबले। ये ओपन वर्ल्ड गेम है और आप लोग इसमें कंस्ट्रक्शन भी कर सकते हो। तो you can try this game and I will show you more game play video. Game पे आप लोगों को ऑफ रोडिंग वाला सीन भी दिख सकता है, आप लोग ऑफ रोड वाला सीन भी देख सकते हो गेम पे। लेकिन यार इस गेम का एक बुरा पॉइंट ये है कि इसमें कैमरा एंगल आप लोग अच्छी तरह से नहीं देख सकते हो। आ, तो कैमरा एंगल कुछ अच्छा नहीं है इस गेम पे। मेरा मतलब है कि आप इसे स्क्रीन को टच करके अपने उंगलियों को इधर उधर हिला के आप पूरा व्यू नहीं ले सक ले सकते हो इस गेम का। लेकिन अगर ऐसे टर्न करोगे तो आप लोग को देख सकता है कि ये jcb है, ठीक है। तो यार गेम पे तुम लोगों को एक्सेलरेट करता ही रहना पड़ता है जब तो, तो देखो काम करते समय क्या है कि इसमें अगर तुम काम कर रहे हो तो ही आ, इसमें कुछ ये कैमरा एंगल दिखा सकता है। तो ऐसे यहाँ पे कुछ लोडिंग करके jcb के साथ हम लोग ऐसे लोडिंग कर सकते हैं इन स्टोन्स को। लेकिन गेम का कॉन्सेप्ट बहुत अच्छा लगा यार। देखो तुम लोग इसमें ट्रक भी चला सकते हो। आ, तो गेम यार बहुत अच्छा लगा है मुझे। एंड अगर तुम ऐसे पत्थर पे गाड़ी चढ़ा देते हो तो आ, तुम लोगों को नहीं, तुम लोगों का लोडिंग थोड़ा ढीला हो, होता है। तो देखो यार गेम तो अच्छा है, लेकिन यार ये android का गेम है तो आ, उतना अच्छा भी तो एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हम।
आ, मैंने वो पत्थर देखे नहीं थे। एंड यार मेरा हिंदी थोड़ा ख़राब है क्योंकि यार I am not Indian. देखो पत्थर को अभी तो मेरा काम ये है कि मैं पत्थर को लोडिंग कर दूं, लेकिन यार इसको लोड करने में थोड़ा टाइम लगता है, तो इसीलिए मैं तुम लोगों को दिखा रहा हूँ कि तुम लोग इसे पत्थर को साइड करो। हमें पत्थर को लोड करना होता है और उस ट्रक को अपने डेस्टिनेशन पर पहुंचाना होता है। और बहुत से ऐसे काम होते हैं जो रोड से रिलेटेड काम होते हैं, लेकिन अभी भी वीडियो बनाने में मज़ा नहीं आएगा, तो इसलिए मैं पत्थर को ट्रक पे लोड नहीं कर रहा हूँ, इसको ऐसे ही साइड पे फेंक रहा हूँ। तो अभी जाते हैं नेक्स्ट गेम की तरफ। तो यार अभी ये वाला गेम जो है ये सभी गेम का बाप है, मतलब अभी अभी तक जो कुछ भी गेम दिखा है आ, उन सबसे थोड़ा अच्छा है ये गेम, क्योंकि यार इस गेम पे तुम लोग ओपन वर्ल्ड भी कर सकते हो और यहाँ पे मिशंस भी बहुत ज़्यादा ही है दूसरे गेमों के मुकाबले। एंड कैमरा एंगल भी अच्छा है, तो इसे लोडिंग कर सकते हैं यहाँ पर। मैंने ये गेम पहले भी खेला हुआ है, तो यार मुझे गेम बहुत अच्छा लगा था। तो इसे हम इस गेम पे आ, इस backhoe लोडर और इस ट्रक को चला सकते हैं। गेम का व्यू भी बहुत अच्छा है, देखो। तो ऐसा कुछ मज़ा है गेम में। ओके एंड अगर ये गेम का यार वीडियो तुम लोगों को अगर अच्छा लगा है तो एक लाइक मार दो यार। ये गेम मुझे तो बहुत अच्छा लगा है। गेम में उतना बुराई कुछ नहीं है, बस आ, इसी तरीके से लोडिंग करते हुए लोड रोड को क्लियर करना है और आ, जो कुछ भी जो कुछ भी माल होता है उसको रोड के साइड पे ले जाकर आ, हमें गिरा देना होता है। जैसे कि पत्थर वगैरह बहुत ही है इस गेम पे, रोड में पत्थर वगैरह बहुत है और मिशंस भी बहुत ज़्यादा ही है, देख सकते हो। तो अभी पत्थर से गुजरी है हमारी गाड़ी, तो ऐसे पत्थरों को उठाकर आ, इस गेम में हमें पत्थरों को साइड करवाना होता है। यही गेम का लॉजिक है। और ऐसे यार एक एक तुमको एक पॉइंट ढूंढना होगा जहाँ पे इस लोड को हम लोग अनलोड कर सकें। तो मुझे ये वाला पॉइंट और एक रिवर है गेम में, तो उस रिवर में ले जाकर मैं अनलोड कर देता हूँ। देखो यार, अब इस गेम का नाम तो मुझे याद नहीं है, लेकिन मैं दे दूँगा नीचे डिस्क्रिप्शन में या फिर स्क्रीन पे ही दे दूँगा। पहले वाले गेम पे पहले वाले गेम पे तो तुम लोग आ, पहले वाले गेम पे तुम लोग कुछ मैप को एक्सप्लोर कर सकते थे दोनों ही गेम पे। और दूसरा दूसरा वाला गेम जो दिखाया था मैंने, आ, ट्रक को लोड करके ट्रक को भी दौड़ाया था, उस गेम पे तो ओपन वर्ल्ड भी खेला जा सकता है, लेकिन इसमें नहीं, उतना ज़्यादा ओपन वर्ल्ड नहीं है। मतलब गेम ओपन वर्ल्ड गेम नहीं है ये, लेकिन कॉन्सेप्ट कुछ इसी तरह का था उस गेम पे भी। पहले वाला गेम जो दिखाया था उस पे मिशन होता था, वो ओपन वर्ल्ड भी कर सकते थे। अगर तुम तुम्हें मैप को कुछ देखने का मन था तो आ, मैप को भी देख सकते थे, लेकिन इसमें इस पे ये सब नहीं कर सकते हो। बस एक लिमिटेड जगह होता है, उस लिमिटेड जगह के अंदर ही आ, गेम को खेलना होता है तुम्हें इस पे। तो यार गेम का फीचर तो बहुत अच्छा है, लोड करो और अनलोड करो, लेकिन इतना ज़्यादा मज़ा नहीं आता यार। लेकिन अगर मैं चाहूँ तो वीडियो बना सकता हूँ। वीडियो बनाने के लिए तो अच्छा है, यूट्यूबर्स के लिए गेम अच्छा है, लेकिन यार खेलने में उतना ज़्यादा मज़ा नहीं आता। तो यही थे कुछ गेम्स के तीन लिस्ट जो मैं नहीं बना पाया था पिछले हफ्ते। बाय बाय।